बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Tak में। IPL 2024 की शुरुआत में बस कुछ ही दिन बचे हैं, ऐसे में Gujarat titans से जुड़ी एक खबर आपको देने वाले हैं। Gujarat titans के लिए ये सीजन बेहद अलग होगा क्योंकि एक तो जो टीम के रेगुलर कप्तान थे पिछले दो सीजन से hardik pandya, वो अब टीम के साथ नहीं है, नए कप्तान है shubman gill. इसके अलावा टीम के एक्सपीरियंस तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी इस सीजन टीम का हिस्सा नहीं होंगे। ऐसे में Gujarat titans टीम का एक और खिलाड़ी टीम के साथ शुरुआती मैचों का हिस्सा नहीं होगा। अभी कुछ ही मैचों के स्केड्यूल अनाउंस किए गए हैं IPL 2024 के, और उन शुरुआती मैचों में गुजरात की टीम अपने एक अहम खिलाड़ी को मिस करेगी। दरअसल हम बात कर रहे हैं मैथ्यू वेड की। ऑस्ट्रेलिया का एक क्रिकेटर शुरुआती मैचों में नहीं खेल पाएगा, ये उसने बता दिया है Gujarat titans मैनेजमेंट को। दरअसल वजह यह है कि Matthew Wade Sheffield Shield tournament का फाइनल खेलेंगे तस्मानिया के लिए। तस्मानिया के लिए वो चाहते हैं ये मुकाबला खेलना, फाइनल खेलना चाहते हैं, और इस बारे में उन्होंने गुजरात टीम मैनेजमेंट को बता दिया और गुजरात टीम मैनेजमेंट ने अलाउ भी कर दिया कि कोई बात नहीं, आप वहां पर खेलिए। एक बार हम गुजरात टीम के स्क्वाड पर नजर डाल लेते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि मैथ्यू वेड इस टीम में विकेटकीपर बल्लेबाज हैं और रिटेन किया गया था उनको। डेविड मिलर, shubman gill कप्तान बन गए हैं, रिद्धिमान साहा है, Kane Williamson, Abhinav Manohar, Sai Sudharsan, Darshan Nalkande, Vijay Shankar, Jayant Yadav, Rahul Tewatia, Noor Ahmad, Sai Kishore, Rashid Khan, Joshua Little, Mohit Sharma. तो ये रिटेन प्लेयर थे। कुछ अच्छे बाइज भी हैं जैसे उमेश यादव, अजमत उमरजई, ये अफगानिस्तान के, इनको बाई किया गया है। शाहरुख खान आ गए हैं टीम में, सुशांत मिश्रा आ गए हैं, Manav Suthar, Kartik Tyagi, Spencer Johnson, Robin Minz. तो गुजरात की टीम ये आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पर विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर क्या मैथ्यू वेड को प्लेइंग इलेवन में मौका मिलता, ये थोड़ा अभी कहना मुश्किल था क्योंकि अभी अगर हम बात करें तो इस टीम में विदेशी प्लेयर हैं अच्छे खासे। दूसरा क्या है कि रिद्धिमान साहा, क्या टीम उनको पिछले सीजन की तरह इस साल भी यूटिलाइज कर पाती? पिछले सीजन रिद्धिमान साहा का परफॉर्मेंस अच्छा गया था। तो मैथ्यू वेड कौन-कौन से मुकाबले नहीं खेल पाएंगे, एक बार उस पर नजर डाल लेते हैं। एक बार आपको स्केड्यूल दिखाते हैं Gujarat titans के मुकाबले कैसे कैसे हैं। तो जो खबर सामने आ रही है उस मुताबिक यहाँ पर मैथ्यू वेड 21 से 24 मार्च तक, 25 मार्च तक नहीं रहेंगे अवेलेबल, वहां पर उनका फाइनल मुकाबला चल रहा होगा। तो आप देख सकते हैं कि मुंबई इंडियंस के खिलाफ Gujarat titans की टीम अहमदाबाद में 24 मार्च को खेलेगी, तो यानी कि इस मुकाबले के लिए तो अवेलेबल नहीं हो पाएंगे। सीएसके चेन्नई का मुकाबला ये 26 मार्च को है, तो मे बी दो दिन का यहाँ गैप है, अवेलेबल हो जाए, लेकिन बड़ा मुश्किल है क्योंकि वो फाइनल खेलेंगे, फिर आने में इंडिया टीम से जुड़ने में भी वहाँ टाइम लगेगा। एसआरएच के खिलाफ वो अहमदाबाद में मुकाबला खेल सकते हैं। एसआरएच का जो मुकाबला है, एसआरएच के खिलाफ मुकाबला है वो 31 मार्च को है, तो इसमें वक्त है। बाकी इसके अलावा पंजाब के सामने मुकाबला 4 अप्रैल को है, 7 अप्रैल को लखनऊ के सामने, तो बाकी के तीन मुकाबलों के लिए वो टीम के साथ जुड़ सकते हैं। लेकिन अभी जो है मैथ्यू वेड वो शुरुआती दो मुकाबलों के लिए टीम के साथ नहीं होंगे। तो ये अपडेट आई थी Gujarat titans से जुड़े हुई, हमने आपको बता दी। वीडियो पसंद आई हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Sports Tak को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।